आजाद हिंदुस्तान लाइव सच के साथ हुसेंग और बुलबुल को गंभीर चूटाने से प्रात्मिक उपचार सिवल अस्पताल में भरती किया गया वहीं इसी तरह एक अन्यसाडक दुरघटना में घायल शबिर खान और रेहाना भी घायल हुए इनका भी उपचार शिवल अस्पताल में हुआ वहीं सभी घायलों को प्रात्मिक उपचार के बाद डिस्चार्ज कर दिया गया थाने के सामने हुए दो पहिया वाहन पर सवार एक यूति का 20 दिन बाद विवाह होने वाला है और ये बोध गाउं निवासी है सनावत से विवेक विध्यारती के रिपोर्ट